एक बहुत ही फेमस फॉर्म ऑफ ड्रामा है प्रॉब्लम प्ले। आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक है प्रॉब्लम प्ले। ये प्रॉब्लम प्ले क्या होते थे, इनको लिखना किसने शुरू किया, ये सब जानना हमें जरूरी है एज ए लिटरेचर स्टूडेंट। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि किसने प्रॉब्लम प्लेस को पॉपुलर किया और किसने इनको लिखने की शुरुआत की। मेनली जो राइटर्स थे उनकी बात करेंगे। बड़ी कमाल की वीडियो होने वाली है, चलिए शुरू करते हैं।
इस वीडियो में मैं आपको प्रॉब्लम प्ले के बारे में हर एक छोटी से छोटी जानकारी देने की कोशिश करूंगा। देखो, ये प्रॉब्लम प्ले जो थे ना, ये एक नए टाइप के ड्रामास थे जो नाइनटीन्थ सेंचुरी में डेवलप हो रहे थे। इससे पहले मैं आपको बता दूं ड्रामास कैसे लिखे जाते थे। ट्रेजेडी लिखी जाती थी, कॉमेडी लिखी जाती थी, लेकिन हाउस होल्ड के बारे में, छोटी-छोटी चीज़ों के बारे में, घर में जो स्ट्रगल चलती है, डोमेस्टिक वायलेंस होता है, इस चीज़ के बारे में पहले कभी बात नहीं की गई थी। आम लोगों की ज़िंदगी के बारे में ओवरऑल कोई भी बात नहीं करता था। यार ड्रामा तो हम सबके घर में ही होता है ना, ज़रूरी थोड़ी है कि एक नोबल क्लास फैमिली के घर में ही ड्रामा हो। ड्रामा तो मिडिल क्लास फैमिली के घर में भी होता है। इस चीज़ को हाईलाइट करने वाले एक राइटर थे हेनरिक इब्सन। नाम नोट कर लो। इनका एक प्ले है डॉल्स हाउस, इसको हम प्रॉब्लम प्ले की कैटेगरी में रखेंगे। ड्रामा को पढ़ने के बाद आपको समझ में आ जाएगा कि प्रॉब्लम प्ले क्या होता है। अगर मैं डेफिनेशन की बात करूं तो प्रॉब्लम प्ले ऐसे टाइप के ड्रामाज होते हैं जो समाज में कंट्रोवर्शियल इश्यूज जो होते हैं ना, उनके साथ में डील करते हैं। बिल्कुल भी बनावटी लैंग्वेज नहीं होती, एकदम रियलिस्टिक मैनर में बातचीत होती है, ताकि सोसाइटी में जो कमियां हैं उसको हाईलाइट किया जा सके, उसको दिखाया जा सके। अब हेनरिक इब्सन ने पहली बार इस टाइप के ड्रामास को लिखने की शुरुआत की थी 1862 से, अपने वर्क लव्स कॉमेडी से। अब लव्स कॉमेडी जैसे वर्क्स को लिखकर ये एक शादीशुदा लाइफ को एनालाइज करना चाहते थे, क्रिटिकल स्टडी करना चाहते थे। ये शादियों के पीछे, सोशल लाइफ के पीछे छुपी हिपोक्रेसी को, ग्रीड को, इन सब चीज़ों को सामने लाना चाहते थे। जो समाज में हिडन करप्शन है ना रिश्तों के नाम पर, जो सोसाइटी देख नहीं पाती, वो ये अपने ड्रामाज में हाईलाइट करते हैं। डॉल्स हाउस तो इनका फेमस वर्क है ही, इसके अलावा घोस्ट्स बड़ा फेमस वर्क है दोस्तों, मैंने कवर कर रखा है। इसके अलावा द वाइल्ड डक, इब्सन वो पहले राइटर थे जिन्होंने प्रॉब्लम प्ले को इतना पॉपुलराइज किया। इनके बाद में जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने ये कमान संभाली। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने प्रॉब्लम प्लेज को एक अलग लेवल पर पहुंचा दिया। मतलब हेनरिक इब्सन ने इनको पॉपुलराइज किया और जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने इनको प्रॉब्लम प्लेज को एक इंटेलेक्चुअल पीक पर पहुंचा दिया। जैसे आप जॉर्ज बर्नार्ड शॉ का वर्क पढ़ोगे कैंडिडा, वो एक अच्छा एग्जाम्पल है प्रॉब्लम प्ले का। और इनके अलावा John Galsworthy, John Galsworthy modern writer थे और उन्होंने जस्टिस जैसे प्लेज को लिखकर ये प्रॉब्लम प्लेज को अलग ही लेवल पर पहुंचाया। तो प्रॉब्लम प्लेज में आप तीन नाम याद रखो, सबसे इंपॉर्टेंट हेनरिक इब्सन, फिर जॉर्ज बर्नार्ड शॉ और जॉन गाल्सवर्दी। अब मैं प्रॉब्लम प्लेज के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स बताता हूं जो आपको इसे समझने में मदद करेंगे। सबसे पहले तो ऐसे टाइप के ड्रामा एंटरटेनमेंट के लिए नहीं लिखे जाते, बहुत ही सीरियस टॉपिक को डिस्कस करते हैं। और आप देखना हमेशा इस टाइप के ड्रामास एक क्वेश्चन मार्क के साथ में खत्म होते हैं, यानी एक सवाल के साथ कि इस ड्रामा की एंडिंग और क्या हो सकती थी। ऐसे ड्रामास को पसंद करने वालों को कहना होता है कि एक ड्रामेटिस्ट का काम यही होता है कि एक रेडीमेड सॉल्यूशन ना दे, बल्कि सॉल्यूशन को रीडर्स के दिमाग पर छोड़ दे। ये जो टर्म है प्रॉब्लम प्ले, इसको कॉइन आउट किया था एक ड्रामेटिस्ट सिडनी ग्रंडी ने। अब ऐसा भी नहीं था कि हेनरिक इब्सन ने ही आकर के इसकी शुरुआत की थी, पहले भी काफ़ी सारे प्रॉब्लम प्लेज लिखे जाते थे, लेकिन स्पेसिफिकली सिर्फ उन प्लेज के अंदर प्रॉब्लम्स की बात नहीं की जाती थी। जिस तरह से डार्क सिचुएशन हेनरिक इब्सन ने डॉल्स हाउस में दिखाई है, उस तरह से कोई ऐसी सिचुएशन नहीं दिखाते थे, सारे एलिमेंट्स होते थे। शेक्सपियर का ड्रामा है मेजर फॉर मेजर, ये जो प्ले है ये अच्छा एग्जाम्पल है कि हाँ पहले भी प्रॉब्लम प्लेज लिखे जाते थे, लेकिन हेनरिक इब्सन ने सिर्फ इसी चीज़ पर फोकस डाला कि डोमेस्टिक प्रॉब्लम्स को दिखाएंगे। यहाँ तक कि एंशिएंट ग्रीक ड्रामास के अंदर भी आपको ऐसी सिचुएशन दिखेगी जिसके अंदर जिनमें ऐसी सीरियस थीम को फॉलो किया जा रहा है, लेकिन वो सब चीज़ें ड्रामा के साइड बाय साइड चलती हैं। मेन फोकस इन चीज़ों पर नहीं होता कि डोमेस्टिक प्रॉब्लम्स को दिखाएंगे, लेकिन हेनरिक इब्सन ने प्रॉब्लम प्लेस को ऐसा पकड़ा कि लोगों ने भी इस चीज़ में इंटरेस्ट लिया। पहले पहले इस फॉर्म का काफ़ी विरोध हुआ था कि ये कोई ड्रामा नहीं होता, ये सिर्फ डिस्कशन है, इस चीज़ को हम ड्रामा का नाम नहीं दे सकते। लेकिन बाद में ये ड्रामा पॉपुलर हो गए, बाद में जब जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने इसको इंटेलेक्चुअल लेवल पर पहुंचाया। मैं उम्मीद करता हूं इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प मिली होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।